कहते हैं विश्वास और अंधविश्वास में एक बारीक रेखा का फर्क होता है। जब विश्वास वो रेखा पार कर देता है तो अंधविश्वास पैदा होता है। ऐसा ही कुछ Madhya Pradesh के Katni में देखने को मिल रहा है, जिसमें कोरोना के संक्रमण से बचने की दवा बता दी है। दरअसल Katni में एक परिवार है जो भभूत को कोरोना की दवा बता रहा है। इस परिवार का कहना है कि उनके घर में रखी महादेवी की तस्वीर से बड़ी मात्रा में भभूत निकल रहा है और इसके सेवन से कोरोना वायरस से बचा जा सकता है।
जवारे के दिन की बात है, 2 तारीख की बात थी। माता रानी की फोटो के ऊपर 3 भभूत के टीके थे। फिर मैंने अपने हस्बैंड से पूछा फ़ोन करके कि ये कैसे भभूत के टीके यहाँ पे लगे हुए हैं। फिर उनने बताया कि मैं तो सिंदूर का लगाता हूँ, भभूत का टीका मैं नहीं लगाता। थोड़ी देर के बाद फिर जब जवारे ठंडे करके हम लोग घर आते हैं, देखते हैं तो माता रानी की प्रतिमा से भभूत निकल रही है और आज तक कंटिन्यू भभूत निकल रही है। और जो भी आता है उनको मैं प्रसाद के रूप में ये भभूत देती हूँ और सभी माता रानी के दर्शन करने के लिए आते हैं। पर लॉकडाउन की वजह से इतनी भीड़ नहीं है, थोड़ा बहुत लोग आ रहे हैं।
क्या मानना है जो भभूति निकल रही है, कोरोना वायरस जो बीमारी है?
कोरोना वायरस के कारण ही ये माता रानी का चमत्कार है जो वो दे रही हैं कि सभी लोगों को बांटो, जो इच्छा से लेना चाहे उनको आप दे सकते हो।
इसमें सबसे हैरान करने वाली बात यह है कि एक निजी और बड़े अस्पताल में मैनेजर के पद पर काम करने वाले संजय तिवारी खुद ये दावा कर रहे हैं कि माता ने खुद आकर उन्हें कोरोना की दवा बताई है।
घर पे ही हमारे यहाँ महादेवी माँ की फोटो विराजमान है, जो कि वही अपने ढीमरखेड़ा के आगे दशरमन गांव में बैठी हुई है महादेवी पहाड़ पर। तो उनके यहाँ हम लोग हर साल दोनों नवरात्रि पर जब भी कोई कार्यक्रम होते थे या जो भी कुछ बड़ा काम होता था हमारे घर में, तो हम वहाँ पर जाते थे दर्शन करने के लिए। इस बार लॉकडाउन के कारण जा नहीं पाए। तो 2 तारीख को जवारी विसर्जन के दिन दोपहर में हमारी श्रीमती जी का फोन आया कि जो घर में महादेवी की फोटो है उस पर सफ़ेद सफ़ेद टीके लग करके आ रहे हैं, तो क्या सफ़ेद टीके लगाते हो क्या? तो मैंने कहा नहीं, मैं तो कोई सफ़ेद टीका नहीं लगाता हूँ, माँ देवी है तो उनको तो लाल टीका ही लगेगा। तो बोले इसमें सफ़ेद टीके हैं। मैंने कहा चलो ठीक है, किसी ने लगा दिया होगा। तो जवारे विसर्जन के दिन मैं MGM अस्पताल से जल्दी आया कि थोड़ा पूजा पाठ करके जवारे विसर्जन करें। तो उसी टाइम नहा धो करके तैयार होकर के जब मैंने ऊपर देखा, मैंने कहा कहाँ टीके लगे हैं दिखाओ मेरे को। देखा वहां पर तो थोड़ा सा भभूत माता रानी की फोटो के नीचे पड़ी हुई थी और माँ दुर्गा की फोटो जो रखी है उसके ऊपर पड़ी हुई थी। तो मैंने बोला अरे इसमें तो भभूत निकल रहा है। बोले चलो ठीक है। फिर हम लोगों ने जवारे वगैरह विसर्जन किए, 1-2 घंटे बाद आकर के देखा तो वो भभूत और ज्यादा बढ़ गई। उसी टाइम पर छोटा वाला भाई था हमारा, तो वो थोड़ा सा हंसी मजाक कर दिया कि अरे वो ऐसे ही निकल रही होगी, कहीं से गिर गई होगी, किसी ने डाल दिया होगा। तो मैंने, मेरी बहन बाजू में रहती है, उनको बुलवाया तो वो नहीं आई। उन्होंने थोड़ी देर बाद अपनी भांजी, मेरी भांजी को भेजा कि जा करके देखो क्या है। वो अच्छा जैसे ही आई वैसे मैंने उसको फोटो दिखाया, उसको एकदम से महादेवी उसके ऊपर आ गई। और वो सबसे पहले तो मेरा जो छोटा वाला भाई था उसको बहुत जम के डांटने लगी, जबकि वो जिस टाइम पर देवी आई उसके पहले से वो यहाँ पर थी ही नहीं और उसने सुना भी नहीं कि हमारी और उसकी आपस में क्या बात थी। हम लोग घर में 3 लोग थे, लेकिन वो सीधा आकर के उसको चिल्लाना चालू कर दिया कि तू हंसी मजाक कर रहा, तेरे को मजाक लग रहा, तू जानता है। तो वो माफी आफी मांगा, नहीं मैं जानता हूँ, मैं आपके स्थान में होके आया हूँ और मैं आपको बहुत सत्यता है, मैं जानता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। तो फिर माँ शांत हुई और फिर उसके बाद हम लोगों ने पूछा उनसे क्या है माँ, हमसे कोई गलती हो गया क्या जो ऐसा? बोले नहीं गलती नहीं हो गया, तुम लोग इस बार हमारे स्थान पर आए नहीं इसलिए हमको आना पड़ गया यहाँ पर। तो हमने बोला माँ आप देख रहे हो, आप लॉकडाउन चल रहा है, महामारी इतनी फैली हुई है, कोरोना फैला हुआ है, लोग इतना भयभीत है और पूरा देश लॉकडाउन है, तो इस पे हम लोग कैसे आ जाते हैं और आप इस बीमारी के बारे में मतलब कुछ उपाय बताएं, ऐसा कुछ करें कि ये बीमारी यहाँ से जाए। माँ ने बोला कि जो भी घर पे आता है या जो भी दर्शन करने आता है और पूरे परिवार के लोग सबको ये भभूत बांटो और इससे कल्याण होगा और किसी को कुछ भी नहीं होगा। तब से हम लोगों के यहाँ पर कंटिन्यू ये मतलब भभूत निकलती जा रही है। और आज दिनांक 9 तारीख है, 9 तारीख को भी जैसा कि आप देख रहे हैं कि भंडार लगा हुआ है। और इसी के साथ साथ एक बात और हुआ कि पहले थोड़ा थोड़ा भभूत निकलती थी तो लोग मांगने ज्यादा आते थे, बाकायदा सोशल डिस्टेंसिंग के आधार पर लोगों को आने के लिए तो मना नहीं कर सकते कि नहीं आओ, लेकिन जो आते हैं तो उनको बोल देते कि रुक रुक के एक एक करके आ जाओ। तो जब हम भभूत दिए तो कम पड़ना चालू हो गई। तो हमने बोला एक काम करो, हवन करो और हवन करने के बाद जो हवन में जो निकलता वो इस भभूत में मिला करके बांटो। तो रात की बात थी, सुबह जब हमने देखा तो भभूत की मात्रा इतनी अधिक बढ़ गई कि मतलब अगर हमारे पास 100 लोग भी आ जाएं तो भभूत कम नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके के चमत्कार, जैसे कि हमारे जिया जी थे तो वो इतना वहां पर फंसे हुए थे तमिलनाडु में, कोई साधन नहीं बन रहा था उनके पास आने का। हमने माँ से पूछा उसी टाइम कि माँ ऐसा ऐसा है तो क्या करें, तब उन्होंने बोला कि चिंता नहीं करो वो आ जाएंगे। और 2 दिन के अंदर उनका पूरा साधन बना और साधन बनने के बाद वो हमारे घर पर सुरक्षित पहुंच गए और पूरा जांच वगैरह कराया, कुछ भी ऐसा नहीं पाया कोई भी कि उनको कोई परेशानी है और स्वस्थ है। तो ये महादेवी माता जो है इनकी हमारे को शुरू से आस्था बनी हुई है और हम इन पर बहुत विश्वास करते हैं और इसी के चलते हमारे यहाँ पर ये विराजमान है।
बहरहाल तिवारी दंपति के घर में देवी की तस्वीर पर ढेर सारा भभूत देखा जा सकता है। ये चमत्कार है या अंधविश्वास, ये कहना मुश्किल होगा, लेकिन ऐसी आस्था पर सवाल उठना लाजमी है। News desk.